Hello guys welcome welcome back to your favourite channel logical fantasy trick. दोस्तों, मैंने आखिरी मैच में बात किया था कि आप अपना ग्रैंड लीग का टीम किस तरीके से ओडीआई फॉर्मेट में बना करके चल सकते हैं और साथ ही आपको अपना captain एंड vice-captain किस तरीके से सेलेक्ट करके चलना चाहिए। आप सबने उस वीडियो को बहुत ज्यादा प्यार दिया और सबको इतना हेल्प मिला उस वीडियो से कि काफी सारे लोग जो हार रहे थे बैक टू बैक ओडीआई के अंदर वो बहुत अच्छा उससे प्रॉफिट जनरेट कर पा रहे हैं। ये वीडियो आपको आई बटन पे भी मिल जाएगा, अगर आपने वो वीडियो नहीं देखा है तो पहले वो वीडियो देखा। और उस वीडियो में एक पॉइंट ऐसा आया था जहां हमने क्रेडिट लॉजिक का जिक्र किया था और उसी क्रेडिट लॉजिक को लेकर के उस पर ढेर सारे कमेंट्स आए। मतलब मैं आपको बता नहीं सकता किस तरीके से मैसेज आए, डीएम्स आए। आज इस वीडियो में मैं आपको उसी क्रेडिट लॉजिक के बारे में बताने वाला हूं कि क्रेडिट लॉजिक होता क्या है एक्चुअली। अब ये जो तीन ड्रीम टीम आपको स्क्रीन पर दिखाई दे रहे हैं, मैं आपको बताऊंगा कि ये कितने क्रेडिट में बने हैं और ये सारे ओडीआई के रिसेंट मैचेस है, ऑस्ट्रेलिया इंडिया का भी मैच इसमें शामिल है। ये तीनों ड्रीम टीम उतने ही क्रेडिट में क्यों बने हैं और आपको जो अपना टीम क्रिएट करना है वो कितने क्रेडिट में क्रिएट करके चलना है, आपको ग्रैंड लीग का टीम कितने क्रेडिट में क्रिएट करना है, स्मॉल लीग का टीम कितने क्रेडिट में क्रिएट करके चलना है, कितने क्रेडिट के प्लेयर को आपको अपनी टीम में प्रेफर करना चाहिए ग्रैंड लीग की टीम में और कितने क्रेडिट के प्लेयर को आपको स्मॉल लीग के टीम में अपनी टीम में लेकर के चलना चाहिए। आप सभी को पता है कि फैंटेसी फील्ड के अंदर जितनी भी एप्स आई वो सभी Dream11 को देख करके ही बनी और Dream11 के आने के बाद ही बनी है। और चूंकि फैंटेसी एप्लीकेशन जो ऑनलाइन गेमिंग होता है उसमें Dream11 सबसे पुराना एप्लीकेशन है, इसीलिए ये अपने यूजर को टाइम टाइम पे कुछ हिंट भी देता है और समय समय पे ऐप को यूजर फ्रेंडली बनाने के लिए अपडेट भी देते रहता है। और इसी तरह Dream11 ने फैंटेसी क्रिकेट टीम क्रिएट करने के लिए एक क्राइटेरिया रखा है और वो क्राइटेरिया है कि आप अपनी टीम जब क्रिएट करेंगे उसमें आपको 100 क्रेडिट दिया जाता है, 100 क्रेडिट के अंदर ही आपको अपनी टीम को क्रिएट करना है और आपको 100 क्रेडिट में ही 11 प्लेयर को चुनना होता है। लेकिन आज से करीब 6 महीने पहले अगर आपको याद होगा और जिन जिन को याद है कमेंट करके जरूर बताना, हम जब अपनी टीम क्रिएट किया करते थे तो हमें क्रेडिट का बहुत इशू हुआ करता था। लेकिन अभी फिलहाल अगर आप टीम क्रिएट करते हैं Dream11 पे, वहां क्रेडिट का कोई भी इशू नहीं देखने को मिलता है। सो इस 6 महीने में ऐसा क्या हुआ और हमारी टीम क्रिएट करने में प्लेयर को चुनने में जो क्रेडिट होता है वो क्या है और हम कैसे क्रेडिट का यूज करें Dream11 के क्रेडिट के फंडा को समझकर, कैसे इस क्रेडिट को अपना टीम क्रिएट करने में यूटिलाइज करके अपना एक यूनिक ग्रैंड लीग का टीम क्रिएट कर सकते हैं, इस क्रेडिट के बारे में पूरी डिटेल्स में आपसे बात करूंगा। मैं आपको समझाऊंगा कि आपको अलग-अलग फॉर्मेट में अलग-अलग कॉन्टेस्ट के लिए कितने क्रेडिट की टीम बनानी चाहिए और कितने क्रेडिट के प्लेयर को अपना captain और vice-captain सेलेक्ट करके चलना चाहिए। अब ध्यान से सुनना जो मैं बताने वाला हूं कि अगर कोई क्रेडिट Dream11 के द्वारा किसी मैच में किसी प्लेयर का क्रेडिट ऊपर नीचे किया जाता है तो आपको उस प्लेयर को अपनी टीम में रखना है या फिर उस प्लेयर को इग्नोर करके चलना है, यानी ड्रॉप करके चलना है, ये भी आपको बताने वाला हूं। और देखो यार, जब आप टीम क्रिएट करते हो ना तो आप देखते होंगे कि क-, बहुत सारे प्लेयर 9 क्रेडिट के होते हैं, बहुत सारा, सारे प्लेयर 8 क्रेडिट के होते हैं और कुछ प्लेयर जो है 8.5 क्रेडिट यानी 8.5 क्रेडिट के होते हैं। तो ऐसे केस में आपको कितने क्रेडिट के कितने प्लेयर आपकी टीम के अंदर होने चाहिए, ये भी आपको बताने वाला हूं। ये सारी बातें मैं आपको तो बताऊंगा ही, लेकिन फिलहाल इस वीडियो के अंदर मैं सिर्फ आपको ओडीआई फॉर्मेट के ही क्रेडिट लॉजिक को समझाने की कोशिश कर रहा हूं। आप लोगों का साथ रहा और आप लोगों ने अगर रिस्पॉन्स दिखाया तो मैं आगे सारे फॉर्मेट के अलग अलग क्रेडिट के जो लॉजिक है वो आपको बता दूंगा। फिलहाल आगे बढ़ते इस वीडियो के अंदर और सबसे पहले आपको बताता हूं कि कितने क्रेडिट आपको स्पेंड करने चाहिए आपको अपना टीम क्रिएट करने के लिए। How many credits should you spend creating your team in ODI format. अब यहां पे एक ट्विस्ट है जो मैं आपको समझा देता हूं। अब इस ट्विस्ट को समझने के लिए मैं आपको कुछ डेमो दिखाना चाहूंगा और उस डेमो के अंदर मैं आपको चार से पांच मैच का एग्जांपल दूंगा जो अभी रिसेंटली ओडीआई मैच हुए हैं ना, उन सभी मैच को आपने अच्छे से खेला भी है तो आपको ज्यादा अच्छे से समझ में आएगा। और उसके द्वारा मैं आपको समझाऊंगा कि आपको कितने क्रेडिट में अपना टीम क्रिएट करके चलना चाहिए। गाइस यहाँ जो मैं एग्जांपल लेने वाला हूं ये रिसेंट के कुछ ओडीआई मैचेस के होंगे और मैं चार एग्जांपल्स आपको समझाने की कोशिश करूंगा। अब इसमें सबसे पहले मैच को अगर आप ध्यान से देखें, बस मैं जो समझाने की कोशिश करूं वो समझते चलिए, आपको इतना क्लैरिटी मिल जाएगा इस क्रेडिट को लेकर के ना कि आप बहुत ही कॉन्फिडेंटली अपनी टीम क्रिएट कर पाएंगे। ध्यान से बस समझते चलिए। ये ड्रीम टीम आप देखिए इंडिया और ऑस्ट्रेलिया वाले मैच का। अब इस ड्रीम टीम को देखने के बाद यहां पर ध्यान से अगर आप देखें तो ये जो ड्रीम टीम बने थे ये 85.5 क्रेडिट के अंदर बना था, पचासी पॉइंट फाइव। दूसरा मैच अगर आप ध्यान से देखें तो ये बांग्लादेश न्यूजीलैंड का ड्रीम टीम यहां पर देखेंगे तो ये जो ड्रीम टीम बनता है 81.5 क्रेडिट के अंदर, इक्यासी पॉइंट फाइव क्रेडिट के अंदर ये ड्रीम टीम बन रहा है। ड्रीम टीम देखिए इंग्लैंड का है और आयरलैंड का है, और ये जो ड्रीम टीम बना था वो गाइस 83 क्रेडिट के अंदर बना था, तिरासी क्रेडिट के अंदर। अब आपने गाइस ये चारों मैच जो रिसेंटली अभी ओडीआई मैच में मैच खेले गए हैं उनके ड्रीम टीम को हमने आपको बताया और आपने देखा, और ऐसे बहुत सारे मैचेस के एनालिसिस हमारे पास है जो हमने स्टडी किया है और उसके अकॉर्डिंग जो हमने कुछ रूल्स बनाए हैं ओडीआई फॉर्मेट में क्रेडिट के अकॉर्डिंग प्लेयर्स को लेने का, captain vice-captain लेने का, वो मैं अभी आपको बताने वाला हूं। उनके कुछ मेन पॉइंट्स जो है वो मैं आपको बता देता हूं। सबसे पहले तो आप ये सोच कर चले और जान ले कि ओडीआई फॉर्मेट में जो आपको मेगा ग्रैंड लीग का अपना टीम क्रिएट करना है, वो जो क्रिएट करना है वो क्रिएट करना है 83 क्रेडिट, 85.5 क्रेडिट और 87.5 क्रेडिट, इन्हीं तीनों क्रेडिट में आपको अपना मेगा ग्रैंड लीग का टीम क्रिएट करके चलना है। और मैक्सिमम टाइम आपको कोशिश करके चलना है कि इन्हीं तीनों क्रेडिट को यूज करके, इन्हीं तीनों क्रेडिट पर आपकी टीम बैठनी चाहिए और मेगा ग्रैंड लीग की टीम क्रिएट, क्योंकि यार आपकी टीम तब यूनिक क्रिएट तब होगी जब आप किसी बड़े प्लेयर को ड्रॉप करने का रिस्क लेके जाएंगे और जब आप पहले से ये डिसाइड रखेंगे कि इन्हीं तीनों क्रेडिट पर आपको अपना टीम क्रिएट करना है तो ऑटोमेटिक आपकी टीम से बड़े प्लेयर की, बड़े प्लेयर वो ड्रॉप होंगे ही होंगे और उनकी जगह एक बड़े प्लेयर की जगह ऑटोमेटिक नहीं बनेगी आपकी टीम में, और तब वो रिस्क आप लेकर के जा पाएंगे। जब आप डिसाइडेड नहीं रखते हो ना माइंड में कि कितने क्रेडिट में टीम बनानी है, तो आपका जो टीम है ना वो 92 क्रेडिट में बनता है, कभी 95 में बनता है, कभी 90 प्लस में बनता है बड़े प्लेयर के लेने के चक्कर में। तो ये चीज आपको गांठ बांध लेनी है, 83, 85.5, 7.5। अब गाइस बड़े प्लेयर को ड्रॉप करने का रिस्क कब लेना है और कहां लेना है ये ऑलरेडी मैं एक वीडियो के अंदर बता चुका हूं। अगर आपने नहीं देखा वो वीडियो आई बटन पे आ रहा होगा या इस वीडियो के खत्म होने के बाद मैं एंड में लगा दूंगा, वो वीडियो भी आप देख लेना। अब पहला रूल तो आपको ये अपना मतलब के सोच के चलना है कि इतने ही क्रेडिट में टीम बनाना है। नंबर दो, हर मैच के अंदर आपको जो है ना अलग अलग कैटेगरी से अलग अलग क्रेडिट वाले प्लेयर नजर आएंगे। फॉर एग्जांपल विकेट कीपर से अलग क्रेडिट नजर आएगा, बैटिंग से अलग, ऑलराउंडर से अलग और बॉलिंग से अलग नजर आएगा। तो आपको जब भी बॉलिंग वाले सेक्शन से आठ क्रेडिट के प्लेयर नजर आए और वो जो प्लेयर हो वो आपको लगे कि वो फास्ट बॉलर हो, आ, अच्छा विकेट टेकिंग नेचर का बॉलर है और पहले इनिंग में अगर उसकी बॉलिंग आ जाए तो आपको उसको अपनी टीम में रखना भी है और उनको captain भी बना करके चलना है। और अगर वो बॉलर जो बॉलिंग सेक्शन से दिखे आपको और उसका क्रेडिट आठ हो और वो स्पिन बॉलर हो तो आपको उनको सेकेंड इनिंग की बॉलिंग में लेकर के चलना है और अपनी टीम के अंदर उसे फिक्स ही लेकर के जाना है। मतलब कि वो प्लेयर जो बॉलिंग सेक्शन से दिखे और आठ क्रेडिट के हो, मोस्टली आपको अपनी टीम के अंदर उनको लेकर के जाना चाहिए। तीसरा रूल यह है कि लाइनअप के बाद आप प्लेइंग इलेवन जब देखते हैं उसमें आपको यह देखना है कि कितने प्लेयर नौ क्रेडिट के खेल रहे हैं, कितने प्लेयर आठ क्रेडिट के हैं और कितने प्लेयर साढ़े सात या फिर छह क्रेडिट के प्लेयर खेल रहे हैं। अब उसमें आपको करना यह है सभी क्रेडिट के प्लेयर को आपको काउंट करना है और जितने भी प्लेयर आपको जिस कैटेगरी से खेलते हुए दिखाई दे, मान ले किसी मैच के अंदर आपको नौ क्रेडिट वाले पांच प्लेयर खेलते दिखाई दे रहे हैं, अब उस पांच प्लेयर में से आपको केवल अपनी टीम के अंदर सिक्सटी परसेंट प्लेयर ही रखना है। मतलब कि आपको अपनी टीम में केवल तीन प्लेयर रखने हैं, दो प्लेयर को आपको वहां पर ड्रॉप करना है। और जब आप नौ क्रेडिट वाले दो दो प्लेयर को ड्रॉप करें तो आपकी टीम से दो बड़े प्लेयर ऑलरेडी ड्रॉप हो चुके हैं और आपकी टीम यूनिक क्रिएट हो जाएगी। इसी तरीके से आपको सारे कैटेगरी से सिर्फ साठ परसेंट प्लेयर को ही अपनी टीम में लेकर के चलना है। और एक बोनस पॉइंट देना चाहूंगा, अगर आपको किसी मैच के अंदर साढ़े पांच क्रेडिट वाला फाइव पॉइंट फाइव क्रेडिट वाला कोई प्लेयर आपको दिख जाए जो बॉलिंग सेक्शन से अवेलेबल है और अवेलेबल हो और उनके बॉलिंग कराने के चांसेस भी हो, तो उस प्लेयर को आपको ग्रैंड लीग की टीम के सारे टीम के अंदर फिक्स लेकर के जाना है। Now what to do if players credit is molestation by Dream11। अब आपको करना क्या है, जब किसी भी प्लेयर का क्रेडिट आप देखें कि Dream11 ने कभी घटा दिया है या फिर बढ़ा दिया है। मान के चलो कोई सीरीज हो रही है, उस सीरीज में आपने हमेशा देखा होगा कि कोई किस कोई प्लेयर आखिरी मैच के अंदर आठ क्रेडिट का था और वो अगले मैच में 8.5 क्रेडिट का हो गया, या फिर कोई प्लेयर आखिरी मैच के अंदर साढ़े आठ क्रेडिट का था और वो अगले मैच में नौ क्रेडिट का हो गया है। तो वैसे प्लेयर को आपको लेना है या नहीं लेना है, चलिए बताता हूं। इसके लिए फैंटेसी में कुछ रूल्स एंड रेगुलेशन है जो मैं आपको सबसे पहले वो बताना चाहूंगा। रूल नंबर वन, अगर कोई प्लेयर लगातार तीन मैच से परफॉर्मेंस नहीं करता है और वो बहुत अच्छा प्लेयर है और लगातार तीन मैच में परफॉर्मेंस नहीं करने की वजह से Dream11 उसके अगले मैच में क्रेडिट को डाउन कर देता है, मतलब रिसेंट के मैच में वो प्लेयर परफॉर्म नहीं किया है और उस मैच में उस प्लेयर का क्रेडिट आठ है और तीन मैच के बाद Dream11 उसके क्रेडिट को 7.5 कर दे या फिर सात कर दे, यानी आठ से घटा करके साढ़े सात या सात कर दे। जिस भी मैच में आप ये देखें कि किसी अच्छे प्लेयर का क्रेडिट Dream11 द्वारा डाउन किया जाता है, उस मैच में उस प्लेयर को आपको अपनी टीम में फिक्स लेकर के जाना है, क्योंकि 99.99% चांसेस है, इवन मैं आपको अगर कहूं 1000% चांसेस है कि वो उस मैच में परफॉर्म करके देगा ही। रूल नंबर दो, अगर कोई प्लेयर आप ये देखें कि कोई प्लेयर अपने एवरेज के अनुकूल ही पिछले दो तीन चार मैच से परफॉर्म कर रहा है और एक ही एवरेज के हिसाब से पॉइंट दे रहा है, यानी कि कोई ऐसा प्लेयर है आप मान करके चलो और तीन मैच की सीरीज हो रही है, मान के चलो पांच मैच की सीरीज हो रही है और तीन मैच से लगातार वो प्लेयर किसी मैच में सौ पॉइंट दे रहा है, किसी में नाइंटी फाइव पॉइंट दे रहा है और किसी मैच में नाइंटी टू पॉइंट दे रहा है, यानी कि एवरेज के हिसाब से पॉइंट दे रहा है, और अगले मैच में अगर उस प्लेयर का credit Dream11 द्वारा ऊपर किया जाता है तो उस मैच में उस प्लेयर को आपको ड्रॉप करने का रिस्क लेना है और उसे इग्नोर करके चलना है, क्योंकि आप श्योरली ये मान करके चले कि वो प्लेयर जिस, जिस प्लेयर जो एवरेज प्लेयर हो और एवरेज परफॉर्म करने वाला प्लेयर हो जिसका क्रेडिट ऊपर किया जाता है ना, वो उस मैच में फ्लॉप होता हुआ आपको दिखाई देगा। अब रूल नंबर तीसरा जो मैं आपको बताना चाह रहा हूं, अगर किसी मैच में आपको कोई ऐसा प्लेयर दिखाई दो, दे जो लास्ट मैच के अंदर सौ से ऊपर पॉइंट देकर के आ रहा हो, हंड्रेड प्लस पॉइंट हो आखिरी मैच के अंदर, और उस प्लेयर का Dream11 द्वारा अगले मैच में क्रेडिट को बढ़ाया जाता है, तो उस प्लेयर को भी आप अपनी टीम से ड्रॉप करने का रिस्क लेकर के चलिए, क्योंकि वो प्लेयर भी आपको तब फ्लॉप होता हुआ दिखाई देगा। अब रूल नंबर चौथा भी आप सुनते चलिए, अगर आपको कोई ऐसा प्लेयर आपको दिखाई दे जो लगातार अच्छा परफॉर्मेंस करता आ रहा हो, लगातार अच्छा पॉइंट देता आ रहा हो, और जिस मैच में Dream11 द्वारा उस प्लेयर के पॉइंट में छेड़छाड़ किया जाए, यानी चाहे ऊपर किया जाए या नीचे किया जाए, यानी कि उसके क्रेडिट को या तो ऊपर कर दिया जाए या फिर नीचे कर दिया जाए, तो आप समझ लेना कि वो प्लेयर उस मैच में, पर्टिकुलर मैच में परफॉर्म करके आपको देने वाला है और इसलिए आपको अपनी टीम में उसे लेकर के चलना चाहिए। अब गाइज ये जो रूल मैं बताने वाला हूं, रूल नंबर पांचवा, ये बहुत इंपॉर्टेंट है और बहुत ज्यादा इफेक्टिव होगा, तो इसको ध्यान से सुनना। और इससे अगला भी एक रूल बताऊंगा जो इससे भी ज्यादा इंपॉर्टेंट है। तो पहले रूल नंबर पांचवा समझिए आप। अगर आपको कोई ऐसा प्लेयर दिखाई दे जो लगातार फ्लॉप हो रहा हो और Dream11 द्वारा अगले मैच में उस प्लेयर के क्रेडिट को ऊपर कर दिया जाए, मतलब कि आठ से साढ़े आठ कर दिया जाए या सात से साढ़े सात कर दिया जाए या फिर साढ़े छह से डायरेक्ट साढ़े आठ कर दिया जाए, तो वैसे प्लेयर को उस मैच में आपको बिना किसी शको शुबा के आपको सीधा ही फिक्स लेकर के चलना है। अब रूल नंबर छठा, और वो है कि हम क्रेडिट के हिसाब से अपनी टीम का captain और vice-captain कैसे सिलेक्ट करें। तो बस एक बात याद रखना और उसके अकॉर्डिंग क्रेडिट के हिसाब से आप captain vice-captain लेकर के चलना। अगर आपको कोई ऐसा मैच दिखे जिस मैच के अंदर नौ क्रेडिट वाले प्लेयर खेलते दिखे, उस मैच में ग्रैंड लीग की टीम अगर आप क्रिएट कर रहे हो तो नौ क्रेडिट वाले प्लेयर को आपको कभी भी captain करके नहीं चलना है। आगे अगर मैं आपको बताऊं, मेगा ग्रैंड लीग की टीम में अगर आठ क्रेडिट वाला प्लेयर आपको खेलता दिखे तो मैंने ऊपर बता दिया है, अगर वो बॉलर है आठ क्रेडिट वाला तो करना क्या, उनको लेना है या नहीं लेना है, वो ऑलरेडी ऊपर बता दिया है मैंने। तो अगर आपने नहीं सुना है तो जाकर के सुनिए, क्योंकि सारे रूल उतने ही इंपॉर्टेंट है। और आठ क्रेडिट वाले बैट्समैन के बारे में भी आपको डिस्प्ले पे स्क्रीन पे लिख के आ रहा होगा, वो भी सुन लीजिए कि आपको लेना है या नहीं लेना है। बाकी आप जो captain और vice-captain बना करके चले, वो कोशिश करें ग्रैंड लीग की टीम के अंदर सात से लेकर के साढ़े आठ credit वाले को अपनी टीम का captain vice-captain बना करके चले। अब मेरी तरफ से मैंने इस वीडियो के माध्यम से आपको credit का लॉजिक बहुत अच्छी तरीके से समझाने की कोशिश किया हूं। अगर आपको इसमें कुछ भी समझ में नहीं आया हो या फिर आपके कुछ सजेशंस हो हमारे लिए तो आप कमेंट कर सकते हो। आपके कमेंट करने से मुझे भी जानकारी मिलती है समटाइम्स, और जो लोग आपके कमेंट को पढ़ते हैं वो भी आपको दुआएं देते हैं। वीडियो अच्छी लगी होगी तो वीडियो को लाइक जरूर कर देना, और अगर आपको लगे कि ये जो लॉजिक मैंने आपको बताया है, जो कि सालों की मेहनत आप समझ करके चलो और सालों का एक्सपीरियंस जो हमने आपको बताया है, उनसे अगर आपके रिलेटिव या फ्रेंड सर्किल जो कि Dream11 पे टीम क्रिएट करते हैं उनको हेल्प मिल सकता है, तो बस एक शेयर करना है वीडियो को, ताकि लोग जो हारते हैं यार, लोगों के साथ बहुत प्रॉब्लम है, मैं आपको एक्सप्लेन नहीं कर सकता, लोगों को सही जानकारी मिले और वो अपना सही से टीम क्रिएट कर पाए। वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए। मैं आप लोगों के लिए इसी तरीके से लॉजिकल वीडियोस प्रोवाइड करने की पूरी कोशिश करूंगा ऑनेस्टी के साथ। बस आप लोग लॉजिकल फैमिली से जुड़ करके रहिए। फिलहाल वीडियो में इतना ही, तब तक के लिए अपना और अपने परिवार का ख्याल रखिए। Bye bye.